मैं जानता हूँ आप बंसी बादन सिख्छा करने की इच्छा रखते हैं और ये भी जानता हूँ आपकी नजदी की एरिया में बंसी सिखाने वाले गुरु एवेलेबल नहीं तभी तो आप यूटूब देखकर बंसी बादन सिख्छा करने की कोसिस कर लेगे हैं अब दोस्तों आपकी ये इच्छा पूरा करने में मैं हेल्फ कर सकता हूं इसी चैनल के माध्यम से मैं हूँ फ्रदीप स्वागत करता हूं मेरे और आपके इस चनल फ्रदीप कुमार फाइक दा म्यूजिक पर इंडिन ख्लसिकल म्यूजिक के और सीडियो फ्रदीप करता हूं इसा चैनल के माध्यम से दोस्तों ऻाखे अइस क्लासिकल ॐजिक करते हैं उँद्ली और सबस 흥 कर चु inmग से कोarat के पास पहुंचे और तिनों ने पहले से इस चनल को सब्सक्राइब कर चुका है उनको बहुत-बहुत धन्यवाद तो आए दोस्तों आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं जैसे कि इस वीडियो के थमलेल देखे आप जान गये होंगे कि आज की टॉपिक क्या है आज की टॉप हम जब YouTube देकर सीखेंगे हम तो सीखेंगे लेकिन क्या सीक रहे हैं सही सीक रहे हैं या गलत सीक रहे हैं हमको नहीं मालूंग रहता है ये defect हमको correction करने के लिए गुरू रहते हैं अगर आप चाहेंगे मैं online class भी start कर रहा हूं अगर आप interested हैं तो comment के मादियम से मुझे तो आई दोस्तों राग भुपाली को हम सिखते हैं बंसी में, आज की वीडियो में हम सिखेंगे राग भुपाली की परिचय और उसका बंदिस, देखें दोस्तों किसी भी राग की सिख्या करने से पहले हमें उसका परिचय मालूम होना चाहिए, जैसे कि इस वीडियो में दि डिसकस करने के लिए आपको बताने के लिए मैं स्केल लिया हूँ, नेचुरल सी के, फ्रूट भी लिया हूँ, नेचुरल सी के, मिडिल उक्टेक के, आ रो हो, आप देखते हैं, आप रुखाँ, आप देखते हैं, आप रुखाँ, साधापा गारी धाधासा, साधापा गारी धाधासा, आरुखा अब देखते हैं, इसका पकड़, गारे पागा, गारे धाधासा, ये था इस राग की आरुखा अबुर्भा पकड़, दोस्तों ये आपको बताने के लिए मैं स्केल लिया हूँ, नेचुरल सी के फ्लूट में बजाएंगे, तो आपको ज़्यादा हेल्प में लिए अब दूसरा स्केल में भी बजा सकते हैं, मैं जो नोटेशन बोल रहा हूँ, दिखाया हूँ, उससे आप अपने कॉपी में नोट डाउन करके, उसी नोट के हिसाब से आप प्राक्टिस करेंगे, अपनी फ्लूट के हिसाब से तो भी चलेगा, आए उसको आप बंसी में कैसे बजाते हैं, देखेंगे, दोस्तों बंसी में सारे गामा पाधा निसा कैसे बजाते हैं, मैं अल्रडी पहले से भी वीडियो डाल चुका हूँ, आप इसी वीडियो की टॉप की राइट राइट कॉर्णर में आई बटन दिखाई दे रहा है, वहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो बंसी में सारे गामा पाधा निसा कैसे बजाते हैं, मैं पहले जो भीडियो डाल चुका हूँ, वह आपको दिखाई देगा, उसी से आप प्रक्टिस करके सारे गापा धासा सारे गामा पाधा निसा कैसे बजाते हैं, आप जान पाएंगे, देखते हैं बंसी में आरोह अवरोह कैसे बजाएंगे, सारे गापा धासा साधापा गारिसाँ, यह था, आरोहो, अब रोहो, अब पकड़ देखते हैं, गारे पागा, गारे धाधा साधापा, यह था, आरोहो, अबरोहो, पकड़, दोस्तों इस राग में पांचवर लगते हैं, आरोहो में पांचवर और अवरोहो में पांचवर लगते हैं, इसलिए इस राग की जाती है ओड़फ ओड़फ पांचमा स्वर लगते हैं आरोह अवड़फ में बादिस्वर है गान्धार और सम्बादिस्वर है धा यनके धाइवद अधिस्वर मतलब भुपाली राग में ज्यादातर गान्धार स्वर की प्रोग किया जाता है उसके आई आई बटन दिखाई दे रहा है उससे क्लिक कर लिजिए अब जानेंगे राग भुपाली कल्यान थार से क्यों लाया गया है एक इंट्रेस्टिंग टॉपिक है देश्ते क्लिक की जिए अब देखते हैं राग भुपाली की गायन या बादन समय क्या होता है राग जिसका बोल है अगर आप त्रिताल के बारे में नहीं जानते हैं अगर इसको जानना चाहते हैं इस वीडियो की टॉप की राइट साइट कौर्णर में आई वटन दिखाई दे रहा है उससे आप ख्लिक कर दीए त्रिताल क्या होता है इसका बोल क्या होता है सम क्या होता है ताली क्या होता है खाली क्या होता है उसमें बताया उस वीडियो में अब उसे क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं इस वीडियो में बताने से वीडियो बहुत ज्यादा लॉंग हो जाएगा इसलिए आज की वीडियो की जो मेंट अपे गया है वोई वीडियो में आपको दे रहा हूँ अब दिखते हैं इसरा के बंदिश में आपको दे रहा है वोई अपर्टा। कर दो कर दो दोस्तों अभी जो बंसी में आपको सुनाया ये था राग गुपाली के बंदिश जो तीन ताल में आबद्ध है इस बंदिश को हम कैसे सीखेंगे बंसी में इसका आज टुटलर क्लास देंगे जिसका नोटेशन आपको डिस्प्ले में दिखाई दे रहा है त्री ताल का बोल दिखाई दे रहा है 1,2,3,4 भी लिख दिया हूँ नोल नोल मत्रा कहां पर है आपको डिस्प्ले में दिखाई दे रहा है वहीं से इसका नोटेशन स्टार्ट हो रहा है साज साधा पागारे सारे गारे गारे गापाधा साज साधा पागारे सारे गारे गारे गापाधा दो कोफी में आप ऐसे टेवल मनाईए 1 2 3 को लिखिए 9 9 मात्रा के नीचे तार सब तक की सा लिखिए सासा धापा 9 10 11 12 देखिए दोस्तों 9 9 मात्रा में स्टार्ट हो रहा है सासा धापा पहले आपको ऐसे अभ्यास किजिए सासा धापा 9 10 11 12 13 14 15 सुलो मन होगा साथ दापा घार पधा इसे आप बंची में पहले सासा धापा तारे सारे को अब प्रेक्टिस प्रेक्टिस हो जाने के बाद आयेगा गारे गाफाथ स्थाई का दूसरा लाइन गा गारे गा पाधा गा गारे गा के साइड में एक लाइन दिखाई दे रहा है मतलब गा आ हो रहा है गा आ गारे एक मात्रा के नीचे एक एक स्वल लग रहे है एक दो नवर मात्रा में दिखाई दे रहा है एक लाइन का सिंबॉल तो मतलब गाहा हो रहा है दोस्तों समझने की कोशिस कीजिए मैं जो बोलना चाह रहा हूँ यही जतना इजी हो सकता है उतना इजी करके आपको बता रहा हूँ